माता लक्ष्मी, माँ लक्ष्मी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो शरद पूर्णिमा के दिन हम ऐसा कौन उपाय करें जो माँ लक्ष्मी की कृपा हम पर बरसती रहे। शरद पूर्णिमा का बहुत ज़्यादा महत्व है। इस दिन चंद्रमा के साथ लक्ष्मी माँ संबंधी ज्योतिष उपाय करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। उसके साथ ही आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और स्वास्थ्य पर अच्छा असर पड़ता है। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को शरद पूर्णिमा मनाई जाती है। माना जाता है कि इस दिन चंद्रमा सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। इसी कारण से इसे रास पूर्णिमा, कोजागरी पूर्णिमा, कौमुदी व्रत जैसे नामों से भी जानते हैं। पौराणिक धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माँ लक्ष्मी का समुद्र से आविर्भाव शरद पूर्णिमा के दिन हुआ था। इसी कारण इस दिन माँ लक्ष्मी धरती पर आती है और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। इस दिन चंद्र दर्शन करने से व्यक्ति हर बीमारी से छुटकारा पा सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शरद पूर्णिमा के दिन कुछ खास उपाय करके व्यक्ति हर समस्या से छुटकारा पा सकता है। इसके साथ ही धन, वैभव, खुशहाली और सुख संपत्ति पा सकता है। तो आइए जानते हैं कि शरद पूर्णिमा पर कौन-कौन से उपाय करना चाहिए। अगर आपको पैसे की तंगी है, आपको आर्थिक स्थिति अगर मजबूत करना है तो शरद पूर्णिमा के की रात माँ लक्ष्मी की पूजा करने के साथ पांच कौड़ियाँ माँ को चढ़ाएं। दूसरे दिन लाल या पीले रंग के कपड़े में इन कौड़ियों को लपेटकर तिजोरी में रख लें। अगर आप लगातार बीमार रहते हैं, आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है तो शरद पूर्णिमा के रात को छत पर खीर रख दें और दूसरे दिन रोगी को इसका सेवन कराएं। इससे बीमारी से मुक्ति मिलती है। आपको नौकरी में दिक्कत है, बिजनेस में परेशानी हो रही है, नौकरी में प्रमोशन नहीं हो रहा है तो शरद पूर्णिमा के दिन हनुमान जी के सामने चौमुख दीप जलाएं। शरद पूर्णिमा के दिन स्नान ध्यान करने के बाद तुलसी पूजा करें और शाम को दीपक जलाएं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। शरद पूर्णिमा पर माँ लक्ष्मी को सिंघारा, दही, मखाना, बतासा और पान का भोग लगाए। ऐसे करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। माना जाता है कि शरद पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की रोशनी से अमृत बरसता है। इस इसलिए इस दिन त्राटक क्रिया जरूर करें, इससे आंख आपकी दुरुस्त रहेगी। माँ माँ तुलसी को सफ़ेद रंग की कोई मिठाई का भोग लगाए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। तो जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी।